21.5 भारत में वैश्वी करण का प्रभाव वैश्वी करण का भारती समाज के विभिन वर्गों पर समान प्रभाव नहीं पड़ा है वैश्वी करण से उत्पाद को इस्थानी, एम्विदेशी दोनों के बीच बढ़ती प्रतिसपरधा से उभोकताओं विशेश का शेहरी छेत्र में धनी वर्ग के उभोकताओं को लाब हुआ है इन उभोकताओं के समक्ष पहले से अधिक विकल्प है और वे अब अनेक उत्पादों की उत्कृष्ट गुणवत्ता और कम किमत से लाभानवित हो रहे हैं परिणामता ये लोग पहले की तुल्णा में आज अपेक्षाकृत उच्चितर जीवनिस्तर का आनन्द ले रहे हैं वही अनेक शेश भारति कम्पनिया बड़ी हुई प्रतिसपरधा से लाभानवित हुई है इन कम्पनियों ने नवीनतम प्रोध्योगी की और उत्पादन प्रणाली में निवेश किया और अपने उत्पादन मानुकों को उँचा उठाया है कुछ ने विदेशी कम्पनियों के साथ सफलता पूर्वक सहयोग कर लाभरजित किया इससे भी आगे वेश्वी करणने कुछ बड़ी भारते कम्पनियों को बहुराष्टे कम्पनियों के रूप में उभरने के योग्य बनाया है जो विश्विस्तर पर अपने क्रिया कलापों का प्रसार कर रही है वेश्वी करणने बड़ी संक्या में छोटे उद्पाद को और श्रमिकों के लिए चुनोतिया खड़ी की है बैटरी, प्लास्टिक खिलोने, टायरों, डेरी उद्पादों एवं खात तेल के उद्ध्योग कुछ ऐसे उधारन है जहां प्रतिसपर्धा के कारण छोटे विनिर्माताओं पर कड़ी मार पड़ी है